स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे if formula के बारे में। जैसे if formula का क्या यूज करते हैं, हम एक बेसिक फॉर्मूला बताएंगे if formula kya hota hai, और इस पे बहुत सारे एग्जाम्पल हम बताएंगे। फिलहाल आज के दिन एक छोटा एग्जाम्पल बताएंगे। और इफ बहुत सारे फार्मूला को एक साथ ऐड करके भी करता है, उसको सब धीरे धीरे हम बताएंगे। सबसे पहले जानिए इफ जो फार्मूला होता है इसका सिंटेक्स होता है। यहाँ पे इफ, ये देखिए इफ का सिंटेक्स क्या होता है, logical test, value if true, value if false. ये इफ का सिंटेक्स होता है। सिंटेक्स क्या होता है, जैसे कोई भी फार्मूला आप यहाँ पे लिखिएगा इक्वल टू इफ और ब्रैकेट ओपन कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे आ रहा है logical test, value if true, value if false. तो इसका मतलब ये होता है कि इसी रास्ते पे मुझे चलना है। हम इक्वल टू इफ तो कर देंगे फार्मूला के लिए, कोई भी फार्मूला के पहले इक्वल टू तो लगाया जाता है, लेकिन किस रास्ते पे चलना है तो सबसे पहले लॉजिकल टेस्ट को समझेंगे, उसके बाद value if true, value if false. तो यहाँ पे देखिए, उससे पहले ये समझिए कि इफ में क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे देखिए if formula में सबसे पहले लॉजिकल ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे देखिए लॉजिकल जो है सिंबल है सब, ये लॉजिकल ऑपरेटर का जो सिंबल है, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, equal to, not equal to, ऐसे होता है। तो अगर बेसिक सी बात की जाए आपसे, यहाँ पे कोई भी एक छोटा सा एग्जांपल लिया जाए इक्वल टू, अगर आपसे हम पूछें कि ये जो 45 है, 45 ग्रेटर देन ये यहाँ पे 25, तो देखिए ये क्या 45 25 से बड़ा है, तो आंसर ट्रू आएगा या फॉल्स। तो दोस्तों जाहिर सी बात है ट्रू आएगा क्योंकि वो बड़ा है। तो ये क्या है, लॉजिकल ऑपरेटर। ऐसे ही थोड़ा बेसिक आप समझिए, यहाँ पे इसको कहेंगे ये 10 लेस देन 88, क्या ये सही है? 10 लेस देन 88 ये सही है, ट्रू। अगर गलत रहता तो फॉल्स बताता रिजल्ट। ऐसे ही greater than equal to equal to हम कहेंगे ये वाला ग्रेटर देन इक्वल टू ये, मतलब ये कह रहा है कि या तो बड़ा हो जाए या तो बराबर हो जाए, ये 88 के ये 47 बराबर हो जाए या बड़ा हो जाए तो अभी ट्रू आएगा। इंटर करेंगे तो ये रिजल्ट ट्रू आएगा। अगर इसको 88 कर दे, 88 कर दे तो भी ट्रू रहेगा, लेकिन जैसे ही हम 19 करेंगे तो ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि वो ये बड़ा तो है नहीं 88। ऐसे ही आप समझ सकते हैं, ये बेसिक एग्जाम्पल है। चलिए ये सब प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा, जो भी हम ये आपको दिखाने के लिए ले आए थे, not equal to less than equal to क्या होता है, हम एक एक एग्जाम्पल आते रहेगा और आपको हम बताते रहेंगे वहीं पे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आते हैं, ये क्या कहता है इफ फॉर्मूला से पहले ये कुछ कंडीशन दिया है, कह रहा है कि कोई मार्क्स जो है, ये मार्क्स दिया हुआ है, यहाँ पे नाम है, हम कह रहे हैं कि ये ग्रेटर देन इक्वल टू, मतलब ये पचास डेढ़ सौ से बड़ा हो जाए या बराबर हो, उसका ही एडमिशन में यस आ जाए अन्यथा नो आ जाए। मतलब if formula क्या करता है कि कोई भी ऐसा समय, कोई भी ऐसा स्थिति जहां आपको प्रयोग करना हो यस या नो, जैसे डिस्काउंट दिया जाए या नहीं दिया जाए। ऐसा होता है ना कि कुछ कैटेगरी लगा दी जाती है कि जो एस टी एस सी हैं उसको बीस परसेंट डिस्काउंट दिया जाएगा, जो जनरल हैं उनको नहीं दिया जाएगा, जो ओ बी सी है उनको पाँच परसेंट दिया जाएगा। तो ये सब फार्मूला If की मदद से बनता है। कंप्यूटर में आजकल डेटा बन रहा है ये तो आपको पता है, लेकिन उसमें if formula लगाया जाता है। जैसे कॉलेज स्कूल में आप जाते होंगे तो वहाँ पे देखिएगा कि मार्क्स ऐड होता है कि किसी का ये अटेंडेंस 75% से ज़्यादा हो तो उसको इंटरनल मार्क्स मिल जाए 49, 47, जो भी आपको मार्क्स बेस पे होगा वही मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे देखिए if formula में ये समझेंगे लॉजिकल टेक्स्ट क्या होता है, value if true, value if false. तो यहाँ पे देखिए इक्वल टू If, यहाँ पे ध्यान से देखिए इक्वल टू If लगाने के बाद ब्रैकेट ओपन करेंगे। ये कह रहा है लॉजिकल टेक्स्ट। लॉजिकल टेक्स्ट का मतलब ये होता है कि ये देखिए लॉजिकल ऑपरेटर ये होता है ना, इस सब का यूज होना ही होना है। If formula जो भी आप लगाइएगा तो ये सब का यूज होगा कहाँ, लॉजिकल टेक्स्ट के अंदर, जो ये लॉजिकल टेक्स्ट है। तो सबसे पहले इसको सिलेक्ट करेंगे, ये कह रहा है ना मार्क्स सेलेक्ट करने के लिए, If मार्क्स सेलेक्ट करेंगे ना तो ये मार्क्स वाला सेलेक्ट कीजिए और ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ पे देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू ये डेढ़ सौ दीजिए, डेढ़ सौ दीजिए। अब ये कॉमा दीजिए, लॉजिकल टेक्स्ट का काम हो गया, कॉमा देते हैं। देखिए ये बोले हैं कि यदि If ये ई टू ये एक one forty seven greater than equal to डेढ़ सौ है, मतलब डेढ़ सौ से बड़ा हो जाए या बराबर हो जाए डेढ़ सौ के, तो वैल्यू if true ये पूछ रहा है, कोमा दिए हैं तो नेक्स्ट स्टेप में आ गया, कह रहा है value if true. Value if true का मतलब ये होता है कि हम कंडीशन दिए हैं कि देन एडमिशन यस हो जाए उसका, तो डबल कोट में कोई भी if formula में बाहर का ही कोई भी टेक्स्ट लिखिएगा तो आप डबल कोट में ही लिखिएगा यस, फिर डबल कोटेशन दीजिएगा, फिर कॉमा दीजिएगा, और फिर कह रहा है वैल्यू if true का काम हो गया। ये कहेगा कि डेढ़ सौ से अधिक हो जाए या डेढ़ सौ के बराबर हो जाए तो उसका रिजल्ट क्या आ जाए, ये यस आ जाए, वैल्यू if true yes आ जाए। और वही पूछता है कंडीशन कि अगर मान लीजिए ये डेढ़ सौ के बराबर ना हो और डेढ़ सौ के छोटा हो तो उसका रिजल्ट कुछ आना चाहिए ना, तो वैल्यू if false क्या आना चाहिए, नो, तो डबल कोट में नो दे दो और फिर ब्रैकेट क्लोज कर दो और एंटर कर दो। तो यहाँ पे देखो यस इसका आंसर आ गया कि यहाँ पे देखिए फार्मूला देखिए हम क्या पूछे हैं, यहाँ पे फार्मूला वही कह रहा है कि ये वाला, फिर से एक, एक एग्जांपल देख लीजिए, सबसे बेस्ट है, समझ में आ जाएगा। इक्वल टू If कीजिए, ब्रैकेट ओपन। यहाँ पे देखिए ये वाला, ये वाला जब करेंगे, और लॉजिकल टेक्स्ट में हम बोले थे कि ये सिंबल लगेगा ही लगेगा, इसका यूज होगा ही होगा, तो इसलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे E four greater than equal to, ये कंडीशन क्या कर रहा है, डेढ़ सौ, one forty five, sorry one forty, one hundred forty. यहाँ पे देखिए ये कह रहा है एक सौ बयालीस जो है डेढ़ सौ से बड़ा हो जाए या डेढ़ सौ के बराबर हो जाए, कंडीशन लगा है। तो लॉजिकल टेस्ट का काम हो गया। लॉजिकल टेस्ट जब भी आएगा ये सिंबल लगेगा ही लगेगा उसमें, ठीक है। जैसे ही कोमा देंगे नेक्स्ट स्टेप पे आगे आइए, वैल्यू इफ ट्रू. तो वैल्यू इफ ट्रू का मतलब ये होता है कि यह डेढ़ सौ के बराबर हो जाए या डेढ़ सौ से ज़्यादा हो जाए तो उसका कुछ रिजल्ट आना चाहिए ना। जैसे यहाँ पे यस आया तो डबल कोट में फिर से यस लिखना है, फिर डबल कोट देना है, फिर कॉमा, फिर पूछ रहा है वैल्यू इफ फॉल्स. अगर ये सही ना हो, क्योंकि ये तो सही नहीं है, गलत है ये, तो इसका रिजल्ट कुछ आना चाहिए ना, तो डबल कोट में फिर से नो दे दो। तो ये बेसिक एंटर करेंगे तो इसका नो आ जाएगा आंसर, ठीक है। नो क्यों आया कि ये डेढ़ सौ से छोटा है ना, डेढ़ सौ के बराबर है। अगर इसको हम डेढ़ सौ के बराबर भी कर दें, यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे है, तो इसको हम यहाँ पे ड्रैग कर देते हैं, ड्रैग करके खींच देते हैं। आप ड्रैग मत करिएगा, आपको प्रैक्टिस करना है सब, क्योंकि आपको समझ में समझना है कि ये क्या होता है। जितना बार प्रैक्टिस कीजिएगा उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि ये एक बार आप फार्मूला समझ जाइएगा। ये सिर्फ एक स्टेप फार्मूला है, ऐसा ही फार्मूला हम तीन स्टेप लगाएंगे, ये इतना बड़ा ही फार्मूला हम तीन स्टेप लगाएंगे। मतलब जब डिवीजन निकालेंगे बहुत सारे फार्मूला एक साथ करेंगे, इफ के साथ एंड करेंगे, इफ के साथ मीन मैक्स करेंगे, तो उस समय आपका काम आएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये सिंपल इफ हम बताए हैं, इफ होता है क्या, इसका क्या काम है। तो देखिए यहाँ पे डेढ़ सौ है तो यस आ रहा है ना, क्योंकि ये कंडीशन है कि बराबर हो जाए या बड़ा हो जाए। अगर यही एक उनचास कर दें तो ये क्या आने लगेगा, नो आ जाएगा। इसको फिर से हम डेढ़ सौ कर देते हैं पहले जैसा। यहाँ से वैल्यू बदल भी सकते हैं आप, बदल भी सकते हैं, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए वन थर्टी लिखेंगे तो इससे यही फ़ायदा है कि ये क्या होगा, ये वैल्यू बदलेंगे तो यहाँ पे रिजल्ट आएगा। क्यों बदल रहा है कि यहाँ ई थ्री में वही सेल लिखे हैं, ये हैंड से लिखे होते हैं, अगर टेक्स्ट के रूप में लिखे होते तो नहीं होते, ई थ्री सेलेक्ट किए हैं। तो ऐसे आपको बेसिक Excel के वीडियो में हम बताए हैं, आप अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा, मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है इंट्रोडक्शन वीडियो का, और भी इम्पोर्टेंट फार्मूला पड़ा हुआ है, आप उसको देखिए, क्योंकि ये सब फार्मूला ऑफिशियल बेस पे है, इसका काम कहीं ना कहीं आएगा। इसको प्रैक्टिस कीजिए, कहीं समस्या हो तो कमेंट जरूर करिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।